बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं मेरा YouTube channel Law and Wisdom. जी आज हम बात करेंगे Magna Carta. Past Papers में ये क्वेश्चन बहुत मरतबा रिपीट हुआ है, सो इसको ज़रूर तैयार कीजिएगा। सो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये Magna Carta है क्या। एक्चुअली Magna Carta का मतलब है द great charter, ठीक है, जिसके अंदर एक चीज़ डेवलप की गई, यानी कि कोई भी इंसान, इवन चाहे वो किंग हो या बादशाह हो, वो सारे के सारे कानून के सामने बराबर हैं, यानी वो कानून को जवाबदेह हैं, ठीक है। और इसके अलावा जितने भी इंडिविजुअल्स हैं, लोग हैं, उन सब के राइट्स को गारंटी करता है कि सबको हकूक़ मिलने चाहिए, ठीक है। और इवन अगर किसके साथ ज़्यादती होती है तो उसको पूरा का पूरा राइट है कि उसके फेयर ट्रायल हो, ये ना हो कि उसके साथ जो है ना उसको कोर्ट के सामने पेश ना किया जाए या उसकी बात ना सुनी जाए, ऐसा नहीं है। अगर किसी ने क्राइम किया है तो उसके बावजूद भी उसको आपने कोर्ट के सामने पेश करना है, यानी उसको फेयर ट्रायल का पूरा का पूरा हक देना है, ठीक है। सो उसके बाद देखना यह है कि ये कब क्रिएट हुआ। जी 15 जून 1215 के अंदर एक किंग था, किंग जॉन, इंग्लैंड के अंदर। उस वक्त क्या हुआ था कि कुछ बैरन्स थे इंग्लैंड के अंदर, जिसको हम नवाब बोलते हैं या लैंडलॉर्ड्स या महाराजा, जो मुख्तलिफ रियासतों के ऊपर काम यानी कि उनकी हुक्मरानी थी। उन्होंने क्या किया कि वो उस वक्त का जो किंग था जॉन इंग्लैंड का, उसके पास है और उनको कहा सर जी आप जो है ना, आपकी जो हुक्मरानी है हम उससे मुत्तफिक नहीं हैं, सेटिस्फाई नहीं हैं, आपने टैक्सेस लगा लिए हैं, आप जनाब आपने बहुत सारी फ्रांस के साथ जंगें लड़ी हैं, उसकी वजह से आप लोगों को मारते हैं और आपका जो पूरा का उस वजह से पूरी की पूरी जो हमारी इंग्लैंड है वो मतलब क्राइसिस में है। सो अब आपने हमारे साथ एक मायदा करना है कि आपने भी कानून के मुताबिक चलना है। अब ये नहीं होगा कि आपकी मर्जी नहीं होगी कि जब दिल चाहे आपने किसी के साथ जंग लड़ ली, जब दिल चाहे आपने किसी के साथ जो है ना उसके ऊपर टैक्सेस लगा लिए। होता यूँ था कि उस वक्त का जो किंग जॉन था उसके बारे में मशहूर था कि बहुत जालिम था। इवन के उसने अपनी एक्स वाइफ को मार दिया, अपने भतीजों को मरवा दिया, इवन के जो जो लोग उसको टैक्स नहीं देते थे उनको भी ये मरवा देता था। तो इस हवाला से जितने भी ये बैरन्स थे या हम जिनको नवाब बोलते हैं, सरदार बोलते हैं मुख्तलिफ रियासतों के, वो उसके पास आए और उसको मजबूर किया कि आप हमारे साथ निगोशिएट करो और हमारे साथ एग्रीमेंट करो। और उसमें लिखा गया कि जी आज के बाद आप भी जो भी काम करेंगे वो कानून के मुताबिक करेंगे, यानी अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि पहले ये होता था कोई भी बादशाह या किंग होता था वो कानून से ऊपर होता था, लेकिन Magna Carta ने ये चीज़, इस चीज़ को फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस करवाया कि नहीं जी, कोई भी किंग होगा वो भी law के सामने जवाबदा है, ठीक है। तो उसके बाद एक चार्टर बनाया गया, एक एग्रीमेंट किया गया। ये देखें, ये वो एग्रीमेंट है, इसकी वजह से चार कॉपीज थी। आज भी ब्रिटिश लाइब्रेरी के अंदर ये मौजूद है लंदन के अंदर। 2015 में इसकी कुछ जो नकल थी मैनुस्क्रिप्ट की वो आम पब्लिक के लिए खोला गया था, क्योंकि इसको तकरीबन 800 साल पूरे हो गए थे 2015 के अंदर, ठीक है। और आज भी ये ब्रिटिश लाइब्रेरी के अंदर मौजूद है।
ये देखें, ये एक पेंटिंग है, देखें जिसमें जो बैरन्स हैं, जो सरदार हैं, जो नवाब हैं मुख्तलिफ रियासतों के, वो किंग को फोर्स कर रहे हैं कि जी आप हमारे साथ जो है ना Magna Carta को साइन करें। और इसमें आप देख रहे हैं एक्सप्रेशन जो किंग जॉन के कि वो मजबूरी की हालत में इसके ऊपर सिग्नेचर कर रहा है। क्यों? वो इसीलिए कि क्योंकि उसने बहुत सारी जो टैक्सेस लगाए थे और उसकी जो पॉलिसीज़ थी वो कोई अच्छी नहीं थी और लोग बहुत तंग थे, इवन के जो बैरन्स थे वो भी तंग थे। यहाँ पे मैं एक चीज़ क्लियर करता चलूँ कि ये जो Magna Carta जो एग्रीमेंट हुआ था, ये किसी आम इंसान का या आम बंदों का किंग के साथ नहीं हुआ था, बल्कि जो बैरन्स थे, जो अमीर ज़ादे थे, जो इलीट क्लास के लोग थे उस वक्त के किंग के, उन्होंने किंग को मजबूर किया कि भाई आप क्या कर रहे हो, आपको ऐसा नहीं करना, ठीक है। तो उन्होंने उसके साथ एक मुआहिदा उसको कर दिया। अब ये जो Magna Carta, इसके अंदर क्या चीज़ें थी? एक्चुअली इसके तो ये वैसे लैटिन वर्ड में था और इसके 63 क्लॉजेस थे, लेकिन जितने भी 60 क्लॉजेस थे वो आउटडेटेड हैं, वो आज के ज़माने में एप्लीकेबल नहीं है। उसमें बहुत सारी चीज़ें थी, चर्च के मुतलिक थी, लेकिन जो तीन क्लॉजेस जो आज भी मौजूद हैं और आज भी इस्तेमाल होती हैं और आज भी एप्लीकेबल हैं, उसमें नंबर वन एक तो ये कि इंग्लिश चर्च यानी चर्च को राइट्स दिए गए, लिबर्टीज़ दिए गए। उससे पहले मुश्किल था, उस तरह चर्च को इज़्ज़त नहीं दी जाती थी, जो उनका जो एक मजहबी सेंटर था, रिलीजियस सेंटर था क्रिश्चियनिटी के अंदर। इसके अलावा लंदन और दूसरे छोटे मोटे टाउन्स उनकी, उनको भी आज़ादी दी गई। उनकी जो कस्टम्स थे, उनकी जो हिस्ट्री थी, उसको यानी कि उन्होंने कहा कि आपने इसको प्रोटेक्ट करना है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो अहम तरीन है वो ये है कि फेयर ट्रायल का जो राइट है सबको मिलेगा, ठीक है। सबको वो राइट है कि उनको इंसाफ मिले, किसी की हक तलफी ना हो, किसी के साथ ज़्यादती ना हो। अगर किसी के साथ ज़्यादती होती है तो उसको इंसाफ दिया जाए, और अगर किसी के ऊपर कोई इल्ज़ाम लगता है तो पूरा का पूरा उसको हक मिलना चाहिए फेयर ट्रायल का। अब हम देखेंगे कि इस Magna Carta का आज के ज़माने में क्या रोल है। जब अमेरिका अमेरिका का Constitution बना था सेवनटीन सेवनटीन नाइनटी वन के अंदर, तो उसमें एक bills of bill of right के नाम से एक चीज़ रखी गई, जिसके अंदर जितने भी आपके ह्यूमन राइट्स हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं, उनको इंट्रोड्यूस करवाया गया था। तो ज़्यादातर चीज़ें उसमें Magna Carta की इंट्रोड्यूस कराई गई। इसीलिए इवन इसी तरीके से जो यूनाइटेड नेशंस का जो डिक्लेरेशन है ह्यूमन राइट्स 1948, उसके अंदर भी Magna Carta का जो फेयर ट्रायल का जो एलिमेंट है या जो फीचर है उसको इस्तेमाल किया गया और बहुत सारी चीज़ें उससे इंस्पायर थी। इसी तरीके से जो हमारे Constitution है पाकिस्तान का, उसके अंदर जो फंडामेंटल राइट्स हैं आठ से लेकर अट्ठाईस तक, उसके अंदर भी आपको Magna Carta की एक झलक मिलती है। खुसूसन आर्टिकल टेन ए जिसके अंदर राइट है फेयर ट्रायल, यानी सबको एक ट्रायल, फेयर ट्रायल का यानी कि मौका मिले जाए मिलेगा। और दूसरा है आर्टिकल 25 इक्वालिटी ऑफ सिटीजन्स, यानी कि जितने भी जो शहरी हैं वो सब कानून की नज़र में बराबर हैं, कोई भी कानून से ऊपर नहीं है।
अब मेन फीचर्स इसके क्या हैं? नंबर वन, पहला तो ये कि इस Magna Carta ने क्या किया कि जो किंग की जो पावर्स थी उसको लिमिट कर लिया, ठीक है। और जो कॉन्सेप्ट था ना डिवाइन राइट का कि ये जी डिवाइन है, ये मतलब गॉड की तरफ से आए गए हैं और इनसे कोई पूछताछ नहीं होगी और जनाब इनका जो दिल करे वो करे, अब ऐसा नहीं होगा। इस Magna Carta के तहत ये तय किया गया कि किंग भी एक आम इंसान है, उससे भी गलती हो सकती है और उसने जो भी काम करना है वो कानून के मुताबिक करना है। दूसरा रूल ऑफ Law, अब कानून की हुक्मरानी होगी, जितने भी रूलर्स आएंगे, जितने भी बादशाह आएंगे वो कानून के मुताबिक यानी कि उसके सामने जवाबदेह होंगे और उसके ऊपर अमल करेंगे। तीसरा, the idea of rights and liberties, यानी कि जो राइट और लिबर्टीज़ हैं ना, जो आपको हकूक दिए गए हैं आज़ादी के, इवन कि जो मोनार्क होगा, बादशाह होगा, वो भी उसको वायोलेट नहीं कर सकता। उसके अलावा चौथा हेबियस कॉर्पस, ये बहुत इंपॉर्टेंट इसका फीचर है। हेबियस कॉर्पस एक्चुअली एक लैटिन वर्ड है और ये एक लीगल कॉन्सेप्ट है। लीगल कॉन्सेप्ट में इसका मतलब ये है, अगर कोई इंसान, कोई शख्स कोई क्राइम करता है या उसके ऊपर कोई इल्ज़ाम लगता है तो उसको आपने गिरफ्तार कर लिया या उसको आपने जेल के अंदर डाल दिया, लेकिन अगर आप उसको कोर्ट के सामने नहीं पेश करते तो ये एक जुर्म होगा। अगर कोई शख्स क्राइम करता है, चोरी करता है, तो आप उसको पकड़ो, उसको जेल में नहीं डालो, बल्कि उसको सबसे पहले कोर्ट के सामने पेश करो और एक आम रीजनेबल पीरियड में। ऐसा नहीं है कि एक इंसान को आपने दो हफ्तों तीन हफ्ते तक डिटेन करके रखा गैर कानूनी तौर पे, उसको गिरफ्तार करके और कोर्ट के सामने पेश नहीं करते। आज के ज़माने में भी देखेंगे अगर कोई बंदा क्राइम करता है तो उसको 24 घंटों के सामने यानी कि अंदर अंदर मजिस्ट्रेट या कोर्ट के सामने पेश किया जाता है। तो इस चीज़ को बोलते हैं हेबियस कॉर्पस, और ये Magna Carta ने ही इंट्रोड्यूस कराया था कि अगर कोई क्राइम करता है तो उसको आपने खुद अपनी अदालत नहीं लगानी, उसको सबसे पहले कोर्ट के सामने पेश करना है और उससे पूछना कि जी बताएं ये आपने क्राइम किया है कि, और उसको पूरा हक देना है अपने डिफेंड करने का, फेयर ट्रायल का। इसके अलावा no restriction of freedom without reason, यानी किसी की आज़ादी के ऊपर आपने कोई पाबंदी नहीं लगाई जब तक आपके पास एक सॉलिड रीज़न नहीं है। मिसाल के तौर पर एक शख्स है आ, लेकिन आ, वो आ, कोई ऐसा काम करता है पब्लिक में या मार्केट के अंदर जिससे जो है ना लोगों की जो जो है ना वो उनको डिस्टर्बेंस होती है और पब्लिक प्रॉपर्टी डिस्टर्ब होती है, तो तब आप उसकी फ्रीडम को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं जब तक आपके पास कोई रीज़न नहीं है। अगर रीज़न नहीं है तो आप किसी की भी आज़ादी जो है ना उसको आप जो है ना इन्फ्रिंज नहीं कर सकते। इसके अलावा लीगल राइट्स, ठीक है, किसी भी शख्स के जो लीगल राइट्स हैं आप उसको तब्दील नहीं कर सकते जब तक आपको वो इजाज़त ना दे। मिसाल के तौर पे आपने किसी के प्रॉपर्टी से गुजर के जाना है, किसी के प्रॉपर्टी को इस्तेमाल करना है, अगर आप उससे इजाज़त लेते हैं और उसको कोई इशू नहीं है तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो उसका लीगल राइट्स है, लेकिन अदरवाइज़ ये नहीं करने, ठीक है। सो ये थे magna Magna Carta, और जो मैंने बिल्कुल आपको शार्ट में समझाने की कोशिश की, ठीक है। तो इसकी आउटलाइन इस तरह होगी, सबसे पहले इंट्रोडक्शन लिखना है, फिर आपने ये लिखना है कि what is a Magna Carta, इसकी डेफिनेशन और ये कब क्रिएटेड किया गया था। उसके बाद इसके अंदर बुनियादी क्या चीज़ें थी, उसका रोल क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है आज के दौर में, एंड उसके बाद इसके फीचर्स क्या हैं, जिसमें सबसे पहले रूल ऑफ Law, उसके बाद हेबियस कॉर्पस, इसके बाद नो रिस्ट्रिक्शन ऑफ फ्रीडम और legal rights could not be change without consent of people, और उसके बाद इसको आपने कंक्लूड करना है। सो, आज का आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है कि आप लोगों को ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। सो, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर आप लोगों के साथ आ, सामने पेश होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।